आज की साइंस क्लास में हम जानेंगे IUPAC nomenclature, IUPAC नाम पद्धति। आज हम सीखने वाले हैं hydrocarbons की स्ट्रेट चेन अगर हो तो उसका नाम कैसे रखते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग डिस्कशन होने वाला है, इसलिए क्लास के लास्ट तक बने रहें। और क्लास की लास्ट में आपके लिए हमेशा की तरह होगा एक Quiz और उसके बाद होगा आपके इंटरेस्टिंग कमेंट्स का एक सेशन। तो क्लास के लास्ट तक बने रहें और जो बच्चे पहली बार क्लास अटेंड कर रहे हैं
चैनल को सब्सक्राइब करें, नई क्लास के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और साथ ही शेयर भी करें।
हमने अपनी पिछली क्लास में जाना था hydrocarbons के बारे में। हमने जाना था कि hydrocarbons हो सकते हैं सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड, संतृप्त या फिर असंतृप्त। और उसके बाद हमने जाना था कि जो सैचुरेटेड hydrocarbons हैं वो कहलाते हैं एल्केन, जिनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, और ये देखा था हमने इनका Skeleton. ऐसे ही अनसैचुरेटेड hydrocarbons की बात करें तो वो होंगे एल्कीन और Alkyne, जिनका जनरल फॉर्मूला है C N H two N और C N H two N minus two, और ये रहा इनका Skeleton. तो ये सब कुछ तो हम अपनी पिछली क्लास में जान चुके हैं। जिन बच्चों ने हमारी पिछली क्लास अटेंड नहीं की थी उनके लिए लिंक यहाँ पर आई टैब में आ रहा है। हमने अपनी पिछली क्लास में ये सब कुछ तो जान लिया था कि hydrocarbons को किस प्रकार से डिवाइड किया गया, लेकिन हमने ये नहीं जाना था कि ये जो hydrocarbons के Skeleton हमें मिले इनके हम नाम कैसे रखें। क्या इनके नाम रखने के लिए हमें कुछ नियमों का पालन करना होगा? क्या हमें कुछ रूल फॉलो करने होंगे इनके nomenclature के लिए? तो चलिए आज हम यही सब कुछ जानते हैं। इसको समझने से पहले हमें जानना होगा IUPAC को। IUPAC बच्चों एक संघ है, एक यूनियन है, जिसका पूरा नाम है International Union of Pure and Applied Chemistry. ये एक ऐसा संघ है बच्चों जो ये निर्धारित करता है कि ऑर्गेनिक compounds के नाम क्या होंगे। ये बताता है कि किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्या नाम हो सकता है। लेकिन बच्चों यहां पर यह समझना बहुत जरूरी है कि IUPAC सभी ऑर्गेनिक compounds के नाम नहीं रखता, बल्कि IUPAC ने दिए हैं कुछ नियम।
इन नियमों के आधार पर हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के नाम रख सकते हैं और ये जो भी नाम होंगे, इन नियमों के आधार पर बने हुए जो भी नाम होने वाले हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के, वो ऐसे नाम होंगे जिन्हें प्रत्येक देश में मान्यता प्राप्त होगी और वो अंतर्राष्ट्रीय रूप से मान्य होंगे। तो IUPAC देता है कुछ ऐसे नियम जिनसे हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के नेम रख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो कौन-कौन से रूल्स हैं जिनको फॉलो करते हुए हम किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड को एक यूनिक नेम दे सकते हैं। IUPAC द्वारा जो रूल दिए गए हैं उसमें से एक है बच्चों Root word का रूल, आधारभूत शब्द का नियम। IUPAC द्वारा जो भी नाम दिए जाएंगे या फिर जो भी नाम अप्रूव किए जाएंगे किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड के, उसमें एक होगा आधारभूत शब्द, एक होगा Root word. जैसे आप में से कुछ बच्चों का नाम हो सकता है अजय कुमार, तो हम यहां कहेंगे कि जो अजय है वो है Root word, आधारभूत शब्द, और इसके पीछे जो एक प्रत्यय लगा हुआ है जो कि लिखा है आपका सरनेम कुमार, तो वो है सफिक्स, प्रत्यय। ये दोनों वर्ड्स, Root word और सफिक्स मिलकर के देते हैं किसी Hydrocarbon को उसका नाम। अब ये तो हमने जान लिया कि IUPAC के रूल के अनुसार किसी भी Hydrocarbon में होगा एक Root word और एक होगा उसके पीछे लगा हुआ सफिक्स। अब हम जानते हैं कि ये Root word है क्या। देखिए, Root word की अगर बात करें, आधारभूत शब्द की बात करें, तो ये बताता है number of carbon atoms present in the chain. देखिए, ये जो चेन है एक सीधी श्रृंखला है जिसके बारे में आज हम जान रहे हैं। देखिए, यह एक सीधी श्रृंखला जिसमें कार्बन के बाद कार्बन आपको जुड़ता हुआ दिख रहा है। तो Root word, आधारभूत शब्द, हमें यह बताता है कि किसी एक सीधी श्रृंखला में कितने कार्बन जुड़े हुए हैं। क्योंकि हम आज बात कर रहे हैं सीधी श्रृंखला की, तो हम कहेंगे कि किसी एक सीधी श्रृंखला में, किसी एक स्ट्रेट चेन में कितने carbon atoms प्रेजेंट हैं। तो जैसा कि यहां पर आप देख रहे हैं थ्री carbon atoms, यहां पर हैं टू carbon atoms, यहां पर भी टू carbon atoms. तो ये सब कुछ जो बताएगा वो है Root word. अब अगर हम बात करें सफिक्स की, तो सफिक्स हमें बताता है number of bonds between carbon atoms present in the chain. Carbon श्रृंखला में उपस्थित परमाणुओं के मध्य आबंधों की संख्या। तो ये बताता है कितने बॉन्ड हैं कार्बन और कार्बन के बीच में। जैसा कि आप यहां देख रहे हैं, यहां पर है सिंगल बॉन्ड, जबकि यहां पर है कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, और यहां पर है कार्बन और कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड। तो ये सब कुछ आधारभूत शब्द, Root word और सफिक्स मिलकर के बन जाने वाला है किसी Hydrocarbon का नाम। अब हम ये तो सीख गए हैं कि कार्बन कि नंबर ऑफ कार्बन्स जो शब्द हमें बताएगा Hydrocarbon में वो है Root word, और जो हमें ये बताएगा कि कार्बन और कार्बन के बीच में कितने बॉन्ड हैं वो बताएगा सफिक्स। लेकिन बच्चों, क्या ये जो इन्फॉर्मेशन अभी तक मैंने आपको दी है ये आपके लिए सफिशिएंट है किसी Hydrocarbon का नाम रखने के लिए? तो ऐसा हम कहेंगे कि ये अभी जो आपको मैंने इन्फॉर्मेशन दी है ये सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि अभी तक आपको ये पता नहीं है कि ये जो कार्बन कार्बन के नंबर्स हैं, जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री कार्बन्स हैं, यहाँ पर भी टू कार्बन्स हैं, यहाँ पर भी टू कार्बन्स हैं, क्या इनके लिए भी कोई एक वर्ड होगा? तो देखिए बच्चों, वो जो Root word है इनके लिए वो होता है कुछ इस प्रकार का। देखिए कैसे Root word होगा इस कार्बन कार्बन के लिए कुछ इस प्रकार का। अगर कोई एक स्ट्रेट चेन है जिसमें केवल एक कार्बन है तो उसके लिए हम Root word बोलेंगे मेथ। अब अगर हम बात कर लें कि अगर किसी एक चेन हो और उसमें हो टू कार्बन्स, तो उसके लिए जो हम Root word का यूज करेंगे वो करेंगे एथ। जैसे यहां पर देखिए, यहां पर है टू कार्बन्स, तो यहां पर को जो Root word आने वाला है वो है एथ। और अगर हम बात कर लें थ्री कार्बन्स की, अगर किसी चेन में थ्री कार्बन्स हों तो उसके लिए हम जो Root word use करेंगे वो है प्रोप, जैसा कि यहां पर आपको दिख रहा है। इसके बाद अगर हम फोर कार्बन्स की बात करें तो वह है ब्यूट, ऐसे ही फाइव के लिए पेंट, सिक्स के लिए हेक्स, सेवन के लिए हेप्ट, एट के लिए ऑक्ट, नाइन के लिए नॉन और टेन के लिए डेक। ये इसी प्रकार से आगे को बढ़ते हुए जाने वाली है। तो अब आप समझ गए होंगे कि अगर आपकी कार्बन चेन में एक कार्बन लगा हो तो आप उसके लिए Root word का यूज करेंगे मेथ का। तो पहली बात तो आप जान गए कि Root word के लिए आप कौन सा शब्द लेने वाले हैं। आप कार्बन चेन में से नंबर ऑफ कार्बन्स को देख लेंगे और उन नंबर ऑफ कार्बन्स के लिए यूज किया जाने वाला जो Root word है वो भी आपके सामने ये आपको दिख रहा है। अब जो दूसरी बात है बच्चों, सफिक्स। हमें सफिक्स के बारे में कहां से पता लगेगा? देखिए, सफिक्स को जानने के लिए हमें पहले रिकॉल करना होगा कि हमने अपनी पिछली क्लास में क्या पढ़ा था। हमने जाना था कि जो सिंगल बॉन्ड वाले Hydrocarbon हैं उन्हें हम कहते हैं एल्केन, डबल बॉन्ड वाले Hydrocarbon को हम कहते हैं एल्कीन और ट्रिपल बॉन्ड वाले Hydrocarbon को कहते हैं हम एल्काइन। यहां पर बच्चों जो सफिक्स है वो आने वाला है इस एल्केन, एल्कीन और एल्काइन से। कैसे देखिए, अगर कोई Hydrocarbon एल्केन है तो उसके लिए हम सफिक्स का यूज करते हैं एन। अगर एल्कीन है तो उसके लिए हम सफिक्स यूज करने वाले हैं ईन। और अगर है कोई ट्रिपल बॉन्ड वाला Hydrocarbon तो उसके लिए हम सफिक्स यूज करने वाले हैं आइन।
तो अब हम समझ गए हैं कि हमारे पास जो Root word है वो तो आया है नंबर ऑफ carbon एटम से, और जो सफिक्स है वो हमें मिला है कार्बन कार्बन के बीच की बॉन्डिंग से। अगर सिंगल बॉन्ड तो एन, डबल बॉन्ड तो ईन, और अगर ट्रिपल बॉन्ड वाला Hydrocarbon तो आइन। तो कुछ इस प्रकार से हमारा जो Hydrocarbon है वो ले लेने वाला है अपना एक यूनिक नाम। अब कैसे, चलिए इस एग्जाम्पल से हम जानते हैं। देखिए इसमें जो Root word use होगा वो होने वाला है थ्री कार्बन के लिए प्रोप। तो हम कहेंगे पहले जो हम वर्ड लिखेंगे वो लिखेंगे हम प्रोप। और अगर हम इसमें बॉन्ड की बात करें तो यह सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए कार्बन, जिसके लिए हम सफिक्स का यूज करते हैं एन, तो ये बन गया प्रो एन, प्रोपेन। अब अगर हम बात करें जहां पर दो ही कार्बन हो उसके लिए, तो आप देखिए यहां पर को है टू कार्बन्स, टू कार्बन्स के लिए एथ, तो आ गया ये इसका Root word या आधारभूत शब्द आ गया। और अगर हम इसके सफिक्स की बात करें तो यहाँ पर कोई है डबल बॉन्ड, और इसके लिए जो सफिक्स यूज होता है वो होता है ईन। तो ईन के लिए ये बन गया देखिए एथीन, एथीन। ऐसे ही अगर हम बात करें यहाँ पर को, देखिए यहाँ पर भी हैं कार्बन के टू एटम्स, तो अगर कार्बन के टू एटम्स हैं तो फिर से हम लेने वाले एथ, तो हमने ले लिया एथ। और यहाँ पर को क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड के साथ कार्बन जुड़े हुए हैं तो हम कहेंगे कि यहाँ पर को जो सफिक्स हम लेंगे वो लेंगे आइन, तो ये हो जाने वाला है एथाइन। तो ये कुछ इस प्रकार से हम Hydrocarbons को नाम देते हैं IUPAC के नियमों द्वारा। अब अगर बच्चों आप सीख चुके हैं तो हम कुछ आपका एक practice सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके लिए जो पहला practice सेशन है वो कुछ इस प्रकार का बना हुआ है। यहाँ पर को आपके लिए हिंट्स दिए हुए हैं कि नंबर ऑफ carbon atoms को हम कैसे इंडिकेट करते हैं, और यहाँ आपको नीचे दिख रहा है कि सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले Hydrocarbons को हम क्या कहते हैं और उनके लिए हम किस सफिक्स का यूज करते हैं, और उसके साथ ही उनका जो जनरल फार्मूला है वो भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। इन सभी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हुए आपने इस टेबल को कंप्लीट करना है। अब कैसे हम इसे कंप्लीट करेंगे, देखिए यहाँ पर आपको दिया है नंबर ऑफ carbon atoms. एक नंबर ऑफ carbon atoms हैं किसी कंपाउंड में वन, और वो है एल्केन। तो बताइए इसका नाम क्या होगा, सोचिए आप लोग। बिल्कुल कुछ बच्चे सही बता पा रहे हैं, वो हो जाने वाला है मीथेन। देखिए ये बना वन कार्बन के लिए Root word मेथ और यहां से आ गया एन, तो ये बन गया मीथेन। अच्छा, क्या अब एक कार्बन वाला एल्कीन पॉसिबल है?
ऐसा पॉसिबल नहीं है बच्चों, क्योंकि जो एल्कीन है उसके लिए कम से कम दो कार्बन होने चाहिए। और एल्काइन की बात करें तो ऐसा भी पॉसिबल नहीं है कि जिसमें एक ही कार्बन हो और वो हो एल्काइन, क्योंकि यहाँ पर भी दो कार्बन होने चाहिए। तो इनके नाम तो कुछ होने वाले नहीं है। अब अगर हम बात कर लें थ्री कारबन एटम्स वाले किसी एक कंपाउंड की, तो देखिए उसके एल्केन के लिए हम क्या नाम देंगे, प्रोप। देखिए यहां से आ गया प्रोप और एन, तो ये बन गया प्रोपेन। अब एल्कीन के लिए क्या नाम देंगे आप, क्योंकि यहां पर थ्री कार्बन्स हैं तो ये बन जाने वाला प्रोप और यहां से इन, प्रोपीन। और एल्काइन के लिए ये बन जाएगा प्रोपाइन, प्रोपाइन। अब सेवन के लिए आप सोचिए कि क्या होगा। कुछ बच्चे बिल्कुल सही बता पा रहे हैं, वो है सेवन के लिए देखिए हेप्ट, तो ये, ये बन जाने वाला है हेप्टेन। अगर एल्कीन की बात करें हेप्टीन, और एल्काइन की अगर बात करें तो वो हो गया हेप्टाइन। एट कारबन एटम्स वाले कंपाउंड की बात करें अगर हम, तो वहां पर को एल्केन के लिए बन जाने वाला है, एट के लिए देखिए ऑक्ट, तो हम कहेंगे ऑक्टेन, ये बन गया ऑक्टेन। फिर इसके साथ लगेगा इन के साथ तो ऑक्टीन और फिर ऑक्टाइन। और अगर हम बात कर लें टेन कार्बन वाली किसी चेन की, तो उसके एल्केन का जो नाम रखा जाएगा वो हो जाने वाला है डेकेन। एल्कीन की बात करें तो डेकीन और एल्काइन की बात करें डेकाइन। तो ये था बच्चों आपका पहला practice सेशन। अब हम थोड़ा सा इसे टफ कर देते हैं। कैसे देखिए, आपकी बार आपको दिए हैं कुछ hydrocarbons के नेम और आपने इनका chemical formula find out करना है। और आपके लिए कुछ इंफॉर्मेशन जो दी गई है यहाँ पर को, वो ये दी गई है। देखिए, single bond alkane ane, double bond alkene ene, triple bond alkyne yne. और इसके साथ ही आपको दिए गए हैं इन तीनों के जनरल फॉर्मूले, जो कि हैं C N S two N plus two, C N S two N और C N S two N minus two. तो आपने ये सब कुछ जो इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, इसके बेस पर यहाँ केमिकल फॉर्मूले को फाइंड आउट करना है इस Hydrocarbon के लिए। पहला आपको दिया है मीथेन। अब रिकॉल करिए कि मेथ का मीनिंग क्या होगा, इसमें कितने कार्बन के एटम्स होंगे इस चेन में। आप सही सोच रहे हैं, इसमें होने वाला एक कार्बन एटम। और इसके सफिक्स पर ध्यान दीजिए, देखिए यह है एन, तो यह है एल्केन जिसका जनरल फॉर्मूला है C N S two N plus two. इसके केमिकल फॉर्मूले को फाइंड आउट करने के लिए हमें इस जनरल फॉर्मूले में रखनी होगी कार्बन की वैल्यू। और आपने अभी बताया था कि कार्बन है वन एटम, इसलिए इसका नाम है मेथ। तो वन सी वन आ गया और एच टू एन, टू को वन से मल्टीप्लाई कीजिए, टू वन ज़ा टू प्लस टू, तो ये हो जाने वाला है सी एच फोर। तो मीथेन का फॉर्मूला हो गया सी एच फोर। अब अगर हम बात करें एथीन, तो देखिए एथ, एथ मीन्स टू carbon atoms की वो चेन होगी, और ईन है तो वो होगा एल्कीन, जिसका जनरल फार्मूला है C N H two N. तो हम कार्बन की वैल्यू को यहाँ रख दें तो वो हो जाने वाली कुछ इस प्रकार की। देखिए सी एन की जगह पर आ गया टू क्योंकि एथ है, और H two N two into two, तो ये हो गया सी टू एच फोर। बात करें अगर हम ब्यूटेन की, तो ब्यूट, ब्यूट का मीनिंग हो गया कार्बन के एटम्स हैं फोर, और एन है, एन का मीनिंग हो गया एल्केन। तो हमें यूज करना है C N H two N plus two वाला फॉर्मूला। कैसे? कुछ इस प्रकार से देखिए, कार्बन जिसके फोर एटम्स हैं, hydrogen two into N, two into four, two four जा एट प्लस टू टेन, तो ये हो गया Chemical formula इसका सी फोर एच टेन। बात करें अगर पेंटाइन की, तो pent, pent means five carbon, yne, yne है तो वो ट्रिपल बॉन्ड वाला एल्काइन है जिसमें फॉर्मूला यूज होने वाला है C N H two N minus two. तो बनाइए इसका क्या बन रहा है Chemical formula. बिल्कुल आप लोग सही सोच पा रहे हैं, वो है C five H two into five. देखिए टू को मल्टीप्लाई किया आपने फाइव से, माइनस टू, तो ये हो जाने वाला है टू फाइव ज़ा ten minus two eight, C five H eight. अब अगर हम बात करें नोनीन की, तो नोनीन में क्या होगा, देखिए नोन है, none means nine carbon atoms होंगे, और ईन है तो वो फॉर्मूला यूज होगा C N H two N, तो हम कह सकते हैं ये होगा C N H two into nine, तो ये हो जाएगा सी एन एच एटीन। अब अगर हम बात कर लें डेकाइन की, dec, dec means ten carbon atoms, और यहां पर जो जनरल फार्मूला यूज होगा वो होगा C N H two N minus two. तो हम कार्बन की वैल्यू को अगर इस एन की जगह पर रख दें तो वो हो जाने वाला है, तो पहले हम मल्टीप्लाई करेंगे, टू टेन जा ट्वेंटी माइनस टू हो गया एटीन, तो ये जो Chemical formula बन गया यह है सी टेन एच एटीन। तो कुछ इस प्रकार से बच्चों अगर हमारे पास Hydrocarbons का केमिकल नेम हो तो आप उससे उसका Chemical formula भी फाइंड आउट कर सकते हैं। आपको यहां पर भी देखना होगा कि कौन सा Root word है और कौन सा उसका सफिक्स है। अब तक मुझे उम्मीद है बच्चों आप यहां तक सीख चुके होंगे। अगर आपने यहां तक सीख लिया है तो अब हम थोड़ा सा और इसे टफ कर देते हैं। अब की बार आपको नाम दिया हुआ है Hydrocarbon का मीथेन, प्रोपीन, ब्यूटाइन और पेंटेन, और आपने बनाना है इनका Skeleton, और आपके पास फिर से वही सब कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर को दी गई है। Single bond alkane ane C N H two N plus two, double bond alkene ene C N H two N, triple bond alkyne C N H two N minus two. तो अब हमें बनाना है इनका स्केलेटन। तो देखिए मीथेन, मीथेन में मेथ रूट वर्ड है। रूट वर्ड मेथ बताता है कि कार्बन के जो एटम है वो होंगे वन, और एन, एन है ये देखिए एन यहां से आया तो वन की वैल्यू को आपने यहां पुट कर दिया, two into one two plus two, तो हो जाएंगे हाइड्रोजन फोर इस फॉर्मूले के साथ। अब अगर हम बात करें इसके स्केलेटन की तो वो बन जाने वाला है कुछ इस प्रकार का। देखें सी और इसके साथ सिंगल बॉन्ड के साथ एच लगे हुए आपको दिख रहे होंगे। इसके बाद अगर हम बात करें प्रोपीन की तो यहाँ देखिए इसका जो रूट वर्ड है, इसका आधारभूत शब्द है प्रोप। प्रोप मीन्स कार्बन के जो एटम्स हैं वो हैं थ्री, और ईन तो इस फॉर्मूले में रख लीजिए, थ्री का आप डबल कर लीजिए तो कितना हो गया, वो हो गया हाइड्रोजन की वैल्यू सिक्स। और अगर हम इसके स्केलेटन की बात करें तो वो कुछ इस प्रकार का होने वाला है। देखिए कार्बन, कार्बन और कार्बन, थ्री कार्बन्स हैं, क्योंकि यह है ईन तो यहाँ पर होगा किन्हीं दो कार्बन्स के बीच में डबल बॉन्ड, कुछ इस प्रकार से, तो ये बन गया प्रोपीन। अब अगर हम बात करें ब्यूटाइन की तो ब्यूट, ब्यूट है जिसमें कार्बन एटम्स होंगे फोर, और आइन, आइन की बात कर रहा है तो हम इस फॉर्मूले को अप्लाई कर देंगे। तो ये हो गया देखिए four, two into four eight minus two, तो हाइड्रोजन हो जाने वाले सिक्स। और इसके अगर हम स्केलेटन की बात करें तो वो बन जाएगा कुछ इस प्रकार का, क्योंकि यहाँ पर लिखा है आइन तो इसका मीनिंग ये हुआ कि, कि किन्हीं दो कार्बन्स के बीच में होगा ट्रिपल बॉन्ड, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है। अब हम बात कर लेते हैं पेंटेन की। Pentane, pent means five carbons होंगे, और एन की अगर बात करें तो वह है सिंगल बॉन्ड वाला एल्केन। तो हम इस फॉर्मूले में अगर कार्बन की वैल्यू को पुट कर दें वो हो जाने वाली है two into five ten plus two twelve. तो हाइड्रोजन की जो वैल्यू आ गई वो आ गई ट्वेल्व, हाइड्रोजन एटम्स हो गए ट्वेल्व। और इसके स्केलेटन की बात करें तो वो कुछ इस प्रकार का बन जाने वाला है, सभी कार्बन एटम जुड़े हुए हैं सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड के साथ। तो बच्चों अब तक आप यहां तक सीख चुके होंगे। अब हम बच्चों थोड़ा सा एक लेवल और ऊपर जाने की कोशिश करते हैं कि आप लोग क्या वहां तक पहुंच पा रहे हैं या फिर नहीं। यहां देखिए बच्चों, यहां पर को आपको एक स्केलेटन दिया हुआ है, आपने इस स्केलेटन से इसके केमिकल नेम को फाइंड आउट करना है। तो केमिकल नेम को फाइंड आउट करना बड़ा इजी है। देखिए कैसे, पहले आप देख लीजिए कि कार्बन की जो चेन है उसमें carbon, number of carbon atoms कितने हैं। तो यहाँ पर हैं वन टू थ्री, तो रूट वर्ड होगा थ्री कार्बन के लिए प्रोप, और ये सभी सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं तो ये हो जाने वाला है एन। अब अगर हम इसका नाम रखें वो हो जाने वाला है प्रोपेन। एक दूसरा स्केलेटन लेते हैं जहां पर आप देख रहे हैं कि कार्बन है, कार्बन के हैं थ्री एटम्स, तो ये हो गया प्रोप। बिल्कुल ऐसा ही देखिए प्रोप, लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि नहीं दो कार्बन्स के बीच में है ट्रिपल बॉन्ड, तो ये हो जाने वाला है आइन।
प्रोपाइन। एक और Skeleton ले लेते हैं। यहां देखें कार्बन और कार्बन, यहां पर हैं टू कार्बन्स जिनके बीच में है डबल बॉन्ड। टू कार्बन के लिए हम जो Root word use करते हैं वो है एथ, और यहां पर डबल बॉन्ड है तो यह है एल्कीन। इसका जो केमिकल नेम होने वाला है वो हो जाएगा एथीन। एक और ले लेते हैं हम लास्ट Skeleton जो कि कुछ इस प्रकार का बना हुआ है। देखिए इसमें कार्बन और carbon atoms जो हैं वो जुड़े हुए हैं सिंगल बॉन्ड के साथ। तो कितने carbon atoms हैं? One two three four five six. Six carbon atom के लिए हम Root word use करते हैं हेक्स, और ये सबके सब सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़े हुए हैं कार्बन, तो इसलिए ये हो जाने वाला है एल्केन, और इसका जो केमिकल नेम होने वाला है वो है हेक्सेन। तो ये हैं बच्चों इनके IUPAC name. चलिए अब एक Quiz के द्वारा ये समझते हैं कि आज आपने क्या-क्या सीखा। ये रहा आपका आज का पहला question, the number of covalent bond in propane, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला आपको दिया है सी थ्री एच एट है, उसमें आपने बताना है कि कितने नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं। प्रोपेन में सहसंयोजी आबंध हैं जिसका आणविक सूत्र है सी थ्री एच एट, तो आपने बताना है कितने इसमें कोवेलेंट बॉन्ड होंगे सी थ्री एच एट में। ऑप्शंस रहे एट, थ्री, इलेवन, टेन। कितने इसमें कोवेलेंट बॉन्ड होंगे प्रोपेन में, सोचिए, वो हो जाने वाले हैं टेन। अब टेन कैसे देखिए, टेन कुछ इस प्रकार से होने वाले हैं। यह देखिए प्रोपेन, तो काउंट करके देख लीजिए आप कितने कोवेलेंट बॉन्ड हैं। देखिए one two three four five six seven eight nine और टेन। इस प्रकार से हम कहेंगे कि प्रोपेन में जो नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं वो हैं टेन। चलिए अब बढ़ते हैं हम एक सेकंड क्वेश्चन की ओर को। सेकंड क्वेश्चन रहा the IUPAC name of C six H ten is. C six H ten का IUPAC नाम क्या है ये आपने बताना है। ऑप्शंस रहे हेक्साइन, हेक्सेन, हेक्सीन या फिर नन ऑफ द अबव। तो आपने बताना है सी सिक्स एच टेन का IUPAC name, वो हो जाने वाला है हेक्साइन। कैसे हमें पता चला? देखिए हेक्स तो आपको पता है कि सिक्स कार्बन है यहाँ पर को। आइन के लिए हमें यूज करना होगा एल्काइन का फॉर्मूला जो कि था C N H two N minus two. तो सिक्स का डबल कीजिए, सिक्स टू जा ट्वेल्व माइनस टू टेन, तो ये बन गया हेक्साइन। अब पढ़ते हैं हम आज के थर्ड क्वेश्चन की ओर। ये रहा आज का third question, what is the IUPAC name of the given skeleton. आपको एक यहाँ पर कंकाल दिया गया है Hydrocarbon का, जिसका नाम आपने IUPAC नाम बताना है। ऑप्शंस रहे एथाइन, एथेन, एथीन या फिर नन ऑफ द अबव। तो आपने बताना है इस Skeleton का IUPAC name.
वो हो जाने वाला है इथीन। क्यों? देखिए यहाँ पर को कारबन एटम्स हैं टू, तो टू कारबन एटम्स के लिए हम रूट वर्ड यूज करते हैं एथ, और यहाँ पर है डबल बॉन्ड यानी कि एल्कीन, तो ये हो गया एथीन। अब बढ़ते हैं हम आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आज का last question, what will be the chemical formula of butyne? Butyne का रासायनिक सूत्र क्या होगा? ऑप्शंस रहे C four H six, C four H ten, C four H eight या फिर नन ऑफ द अबव. तो आपने बताना है ब्यूटाइन का Chemical formula जो हो जाने वाला है सी फोर एच सिक्स। अब क्यों है ये ब्यूटाइन? देखिए but means four carbon atoms होंगे और आइन, आइन के लिए फॉर्मूला लगाना होगा आपको C N S two N minus two, तो फोर को टू से मल्टीप्लाई कीजिए, फोर टू ज़ा एट माइनस टू सिक्स, तो ये हो गया हमारा सही ऑप्शन। अब देखते हैं हम आज आपके द्वारा किए गए इंटरेस्टिंग कमेंट्स को। तो Comments of the week हैं आज के। पहला कमेंट है आज का दीक्षा का, थैंक यू दीक्षा। इसके बाद आज का सेकंड कमेंट है रेसर शिवम का, थैंक यू रेसर शिवम। आप सभी बच्चे इसी प्रकार से कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी क्लासेस कैसी लग रही हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू बच्चों।